कि अधिया देवी के दर्शन के बाद हम जा रहे हैं गुफा की और यहां एक गुफा है जो हम आपको अगे दिखाते हैं लीजए देखिए हम अभी पता चल चुका है कि घुफा चालू है हमें लाग रहा था कि घुफा बंध है तो हम अभी आपको की अंदर तो चले मुझे बहुत ही चोटा रस्ता है तो अपन्त चलते हैं देखते हैं जहमाता की अइसे तो कफी उतना खतरनाक नहीं है रस्ता और उपर सिमेंटेड हो गया है और यह पतला सा गुफ़ा बोलके दिखाते हैं तो महिया महिया मतरानी का ही रिपा है देखो गुफ़ा का है और सामने आपको दिख रहा है जर्णा और बहुत ही कोश्च रत नजारा है वही तो चलिए देखे उपर मे पर बड़ा बड़ा सुन्दर लग रहा है अब पंजार है और सामने पता नहीं कैसे उतरूंगा अब समझ नहीं आ रहा है अब देखो भई यहां पर यहां पर आसा भी हुआ था कि मतलब पहले पत्थर होता था तो पत्थर के कारण नहीं मतलब उतर पाते थे और हाथसाय हो जाते थे तो देखो अभी सीड़ी यां वगरा बन गई है और हम काफी अराम से उतर गया वही और यह खुबसुरत सा नाजारा तो लगा जैकारा बोल साचे दरबार के देखिए इस बार तो भाई यह मोटा मोटा आदमी भी निकल गया भाई यह हमाई माई इतनी पतले से जगह में भाई यह कैसे रिखला सीधा हेल्थ मैं तो सोच रहता कि नहीं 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 कर सकते तो दोस्तों यह मौसम है ऑफ सीजन के क्योंकि हम लोग आहां आप सीजन तो यहां पर पानी नहीं है आपको पतर पतर हमें यहां पर घूम पा रहे हैं लेकिन हम यहीं बारिश की मौसम पर आए तो भई नजारे तो पूछिए माई यह सभी पुरा भरा होगा और बहुत ही देखो बहुत ही सुंदर बहुत अच् law dan hu ert place good as a new तो थड़ा और गुंथें देखते हैं तो दोस्तों यह वो नजारेा हैं जहां से हम देख रहे हैं जहरने गिर रहाते और ये जहरने का स्त्रोत मतलब कि पानी आ रहा रहा है वो काफी उपर से आ रहा है तो हम ठोड़ा ऑधर घूम आते हैं और जान पर खत्रार ना बनाते हुए क्योंकि क्युक्य देखो कमे पानी पी देखने मेरे मिलते हैं वहाँ से आ वहां से आ रहा है तो तो दोस्तों स्विया देवी का ये व्लॉग हम यहीं एंड करते हैं और हम चलते हैं नए सफर कियो तो नए सफर से जोड़ने के लिए लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और देखते रहे हैं मकर व्लॉग्स झाल करते हैं